दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Sukhjiwan Sifro चैनल पे। आज हम बात करेंगे India Playing 11 की न्यूजीलैंड के खिलाफ जो अपना इम्पोर्टेंट मैच खेलने वाला है रविवार को 22 अक्टूबर 2023 को। और इस मैच में ये दोनों टीमें अभी तक आठ पॉइंट्स हासिल कर चुकी हैं अपने पहले चारों मैच लगातार जीतने के बाद। और इस इम्पोर्टेंट मैच में यहाँ भारत के लिए चिंता है कि हार्दिक पांड्या इंजर्ड हो चुके हैं, वो इस मैच में खेलेंगे या नहीं ये भी हम आपको बताएंगे। बेस्ट विशेज़ है टीम india के लिए। सो हमारी तरफ से, चैनल की तरफ से जो playing eleven है उसमें रोहित शर्मा और shubmangill ओपन करेंगे। रोहित शर्मा बहुत ही अच्छी फॉर्म में है, पहले ही शतक लगा चुके हैं। shubmangill भी बहुत ही साउंड प्लेयर हैं, पिछले मैच में उन्होंने अर्धशतक लगाया, अच्छी फॉर्म में हैं। और उसके बाद होंगे तीन नंबर की इंपॉर्टेंट पोजीशन पे किंग विराट कोहली जो कि ऑल टाइम ग्रेट हैं। और उनके बाद होंगे सूर्य कुमार यादव जो कि टीम india उनको playing eleven में नहीं खिला रही है, लेकिन हमारे लिए वो हमेशा playing eleven में चार नंबर पर खेलेंगे। उनके बाद होंगे विकेट कीपर के एल राहुल जो कि ज़बरदस्त फॉर्म में है world cup में और बहुत ही अच्छे टेक्निकल प्लेयर हैं। फिर होंगे रविंद्र जडेजा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं टीम india के लिए बॉल और बल्ले के साथ। और फिर हार्दिक पांड्या जो कि चोटिल हैं, उनके बारे में हम बाद में बात करेंगे। और उनके बाद होंगे कुलदीप यादव जो कि स्पिन की भागदौड़ भी संभालेंगे। और उनके बाद होंगे जसप्रीत बुमराह जो कि यॉर्कर किंग हैं और बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में हैं। और उनके बाद होंगे मोहम्मद शमी, हमारी हर बार हमारी playing eleven में, जो कि बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर हैं और world cup में वो हम खेलने ही चाहिए। और उनके बाद होंगे मोहम्मद सिराज जो कि पेस बॉलर हैं, बहुत शानदार अभी तक world cup में, हालांकि उन्होंने खास कुछ नहीं किया लेकिन बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं और उन पर बहुत ही उम्मीदें हैं। जहाँ तक हार्दिक पांड्या की बात करें तो वो इंजर हो चुके हैं और मेरे ख्याल से वो नहीं खेलेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, उनको रेस्ट दिया जाएगा। उनकी जगह पर हम playing eleven में जगह दे रहे हैं शार्दुल ठाकुर को, वो ऑलराउंडर हैं और हार्दिक पांड्या की जगह खेलेंगे। तो भारतीय टीम में जसप्रीत बुमराह, शमी और सिराज हमारी तरफ से पेसर की तरह खेलेंगे फास्ट बॉलिंग की बॉलर के तौर पे, और रविंद्र जडेजा और कुलदीप यादव स्पिन गेंदबाजी करेंगे और शार्दुल और रविंद्र जडेजा जो हैं वो ऑलराउंडर होंगे। तो दोस्तों हमने एक ही चेंज किया है, हार्दिक पांड्या की जगह शार्दुल ठाकुर खेल रहे हैं, हार्दिक पांड्या इंजर्ड हैं। तो ये है हमारी तरफ से playing eleven. तो प्लीज़ आप भी कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि आपके हिसाब से india की playing eleven कौन सी होंगी न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़।
सो दोस्तों, हमारी तरफ से बेस्ट विशेज़ हैं रोहित शर्मा की टीम india के लिए इस रविवार के अगले मैच के लिए। सो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दें चैनल अगर अभी तक आपने नहीं किया, बेल का आइकॉन भी दबा दें ताकि भारतीय टीम की विजय मैचेस की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और अगर अच्छी वीडियो लगी है आपको तो प्लीज़ शेयर कर दें, सभी तक पहुंचा दें। धन्यवाद दोस्तों, thank you. हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, ज़िंदगी की हर गेम हर मैच को जीतते रहो।